तो rakesh tikait के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और हरे रंग का जो कपड़ा पहनते हैं ना, सर पे पगड़ी टोपी जो भी है, वो भी एकदम हवा में उड़ गया। स्टूडेंट, एक लड़की, वो बेचारी अपना पिट्ठू बैग लगा करके उनके स्टेज पर गई और उन्होंने ऑब्वियसली प्रश्न उनसे करे। एक एक जो चीजें उस बच्ची ने पूछे वो क्या गलत उसने पूछा, उसकी हिम्मत की दाद देनी चाहिए कि वो वहां पर खड़े होकर के उनके उस कुनबे के बीच में खड़े होकर के उनसे सीधे सीधे आंखों में आंखें डाल करके प्रश्न कर रही है, क्योंकि उस युवा लड़की को अपने ऊपर भरोसा है, लेकिन चचा को अपने ऊपर भरोसा नहीं है और उस लड़की के ऊपर बरसने लग गए। क्या वो आने वाली पीढ़ी नहीं है? क्या वो आ-, आज के युवा कल की नागरिक नहीं है? क्या वो आने वाली पीढ़ी को रिप्रेजेंट नहीं करती थी वो लड़की जो वहां पर चली गई थी?
मैम, rakesh tikait जिस बात को लेकर आंदोलन कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आने वाली पीढ़ी के लिए हम आंदोलन कर रहे हैं, और जब आज की पीढ़ी यानी कि कोई युवा एक लड़की स्टेज पे जाकर उनसे सवाल पूछती है तो उस लड़की का माइक बंद करवा देते हैं और उसे वहां से धक्के मार देते हैं। ऐसा क्यों किया जा रहा है? इतना भय सताने लगा है अब लोगों का rakesh tikait को।
नहीं, पहले तो श्रेयन इनसे ये पूछना चाहिए किस पीढ़ी की बात कर रहे हो, कौन सी आने वाली पीढ़ी, कौन सी बीती हुई पीढ़ी, कौन सी वर्तमान की पीढ़ी, कौन सा देश, आप बात किसकी कर रहे हो, पहले ये तो क्लियर कर दो। जहां तक rakesh tikait जी का सवाल है, उन्होंने पूरी की पूरा ये जो kisan आंदोलन के नाम पर वो तमाशा कर रहे हैं ना, पहले तो किया तीनों बॉर्डर्स में दिल्ली के, और उसके बाद इन्होंने डिसाइड कर दिया कि मैं तो भैया घूमूंगा, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में निकल जाऊंगा। अब आप ये बताइए मुझे, क्या ये राजनीति नहीं है? क्या ये राजनीतिक तरीके से ग्रसित नहीं है? क्या ये व्यक्ति पूर्वाग्रहों से ग्रसित, ग्रसित नहीं है? क्या ये अपनी राजनीतिक रोटियां नहीं सेक रहे हैं rakesh tikait? इनिशियली हमें लगा कि चलो भाई हो सकता है ये इतने बड़े, अ, kisan नेता के पुत्र है, इनका अपना एक सामाजिक दायरा है, एक किसानी, अ, परिवार से ये आते हैं, तो शायद ये कुछ सोच रहे होंगे किसानों के लिए। लेकिन इनका तो बिल्कुल उल्टा चेहरा, जो इनिशियली कुछ लोगों ने बोलना शुरू करा था, जिसपे हम लोग विश्वास नहीं करते थे, वो हम सबके सामने निकल करके सा-, आ गया है। आज आप जिस लड़की की बात कर रहे हो, वो एक स्टूडेंट, एक लड़की, वो बेचारी अपना पिट्ठू बैग लगा करके उनके स्टेज पर गई और उन्होंने ऑब्वियसली प्रश्न उनसे करे। एक एक जो चीजें उस बच्ची ने पूछे वो क्या गलत उसने पूछा। पहले तो बोलते हैं हाँ हाँ पूछो, बोलो, बताओ, और जब उन्होंने पूछा और जब सच्चाई उनके सामने गई तो rakesh tikait के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और हरे रंग का जो कपड़ा पहनते हैं ना, सर पे पगड़ी टोपी जो भी है, वो भी एकदम हवा में उड़ गया, सब कुछ गायब हो गया, एकदम उनके तंबू कनात तो वैसे ही उड़ गए, कुछ बचा नहीं है, और उस लड़की के ऊपर बरसने लग गए। क्या वो आने वाली पीढ़ी नहीं है? क्या वो आ-, आज के युवा कल की नागरिक नहीं है? क्या वो आने वाली पीढ़ी को रिप्रेजेंट नहीं करती थी वो लड़की जो वहां पर चली गई थी? उसकी हिम्मत की दाद देनी चाहिए कि वो वहां पर खड़े होकर के उनके उस कुनबे के बीच में खड़े होकर के उनसे सीधे सीधे आंखों में आंखें डाल करके प्रश्न कर रही है, क्योंकि उस युवा लड़की को अपने ऊपर भरोसा है, लेकिन चचा को अपने ऊपर भरोसा नहीं है, क्योंकि वो तो युवा पू-, पीढ़ी का, का भला नहीं कर रहे हैं, उनकी जड़ खोद रहे हैं, उनके साथ गलत कर रहे हैं कि तो, तो ऑब्वियसली जब डरेंगे घबराएंगे तो उस लड़की को निकाल करके बाहर खड़ा कर दिया। यही तो उन्होंने किया। देखिए, जो मीडिया सही चीज पूछ रही थी उनको वहां से भगा दिया, जो लोग सही चीजें पूछ रहे थे उनको वहां से भगा दिया। बोला कि हम नेताओं को मंच नहीं देंगे, सारे के सारे नेताओं को मंच दे दिया। अब जो है पश्चिमी उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। rakesh tikait जी, पिछली बारी आपकी जमानत जब्त तो हो गई थी, आपका पेट नहीं भरा, और अब इनसे ये पूछो, इनसे ये पूछो, राजनीति नहीं कर रहे हो ना, बड़े किसानों की चिंता है, पश्चिम bengal में क्या करने जा रहे हो, क्या करने जा रहे हो पश्चिम bengal में? ममता दीदी क्या kisan लगी हुई है?
किसान नेता है क्या ममता दीदी? दीदी क्या किसानों को रिप्रेजेंट करती हैं? क्या किसानों का आंदोलन चल रहा है वहां पर कि चुनाव हो रहे हैं वहां पर? क्या हो रहा है वहां पर? सोचने की बात है। पश्चिम बंगाल जाएंगे, कभी ये गुजरात चले जाएंगे, कभी ये राजस्थान चले जाएंगे, लेकिन अगर हाँ केरल चले जाएंगे, ले नहीं जाएंगे तो यूपी के अंदर नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे तो किसानों के घरों में नहीं जाएंगे। ऐसे इंसान मैंने अपने जीवन में नहीं देखा। बोलते हैं किसानों को कि अपनी खड़ी फसल पर ट्रैक्टर चलवा दो। ये किसान नेता है, ये किसान नेता के स्वरूप है। इस तरीके का व्यवहार तुम किसानों के साथ करोगे? आप सोचो, बैठ के खड़े खड़े वहां पर किसानों ने, किसानों से इन्होंने ट्रैक्टर चलवा दिए अपने लोगों को भिजवा करके। मतलब अन्नदाता ऐसी हरकत करता है, इस प्रकार से फसल का अपमान करता है, अन्नदाता खड़ी फसल को लिटाता है, उसके ऊपर बुलडोजर चलाता है। ये कौन करता है भाई? ये कौन करता है? कौन भरपाई करेगा उनकी? आप देखिए जितने भी बॉर्डर्स हैं वहां पर किसान आज बैठे हुए हैं आसपास के गांव वाले, और लगातार इनसे प्रश्न करते हैं, त्राहिमाम हो रखे हैं, रो रहे हैं, बोलते हैं कि भाई हमारी गोभी है, हमारे गाजर है, तमाम तरीके के हमारी जो खेती है वो सारी की सारी बर्बाद हो गई है, इसकी भरपाई कौन करेगा? तुम लोग बॉर्डर से हट, हट नहीं रहे हो, हम जाकर के इसको बेच नहीं पा रहे हैं, हमारे बच्चे स्कूलों में नहीं जा पा रहे हैं। तो इनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, कुछ थोड़े बहुत जो लोग हैं, वो आकर के उनको आंखें दिखाते हैं और कहते हैं ये नकली किसान है। मतलब जो गांव से निकला हुआ किसान है, जो गांव से निकल करके किसान बैठ रहा है और उनको भगाने की बात कर रहा है, वो नकली किसान हो गया। और ये सिर में कभी हरे रंग की टोपी और कभी केसरे रंग की पगड़ी बांध बांध करके जो पूरे देश के अंदर निकाल रहे हैं रैली पे रैली, और जाने कहां से इनके पास इतना पैसा आ रहा है, उस पैसे का उड़-, को, का इस्तेमाल करके इधर उधर जा रहे हैं। ये बड़े किसान लगे हुए हैं, ये किसान नेता नहीं है, ये किसानों के नाम पर दोहन नहीं कर रहे हैं। और अब इनसे उसके बाद इनसे प्रश्न पूछो तो बिल्कुल अपने अपनी एकदम स्टाइल में आ जाते हैं, मैं तो ये करूंगा, मैं तो ये बोलूंगा। अरे आप क्या बोल रहे हो? आप बोलते हो बक्कल उतार देंगे। किसके बक्कल उतारोगे आप? किसके बक्कल उतारोगे आप? इस देश के नागरिकों के, इस देश की पुलिस प्रशासन के? किसके बक्कल उतारोगे? सरकार के बक्कल उतारोगे? किसके उतारोगे? राकेश जी साफ तो करो। कभी बोलते हो मैं कीलें उखाड़ दूंगा, कभी बोलते हैं कि ट्रैक्टर के अंदर तेल भर दो, मुंह इनका जो है दिल्ली की तरफ कर दो, इंडिया गेट में जाके खेती करूंगा, इंडिया गेट में ट्रैक्टर चलवाऊंगा, खेती करूंगा। यह अराजकता नहीं है? ये देश के विरोध के काम नहीं है। और सबसे जरूरी बात इनसे ये पूछनी चाहिए, जो बॉर्डर बंद करे हुए हैं, दिल्ली को तुमने इतनी तरीके से अराजकता में तब्दील कर रखा है, दिल्ली के लोगों को परेशान करा हुआ है। दिल्ली भारत के अंदर एक मिनी भारत का स्वरूप है, हमारी राजधानी। तमाम प्रदेशों से, तमाम कस्बों से, गांवों से, शहरों से लोग आकर के यहाँ रहते हैं अपनी आजीविका कमाने के लिए। उनको तुमने हाशिए पे खड़ा करके रख दिया है, पूरे दिल्ली को रैंसम के रख दिया है। दिल्ली के लोग कह रहे हैं भाई निकलो यहाँ से, जाओ, हमारी जिंदगी को सामान्य होने दो, इन बॉर्डर से आप निकल करके दिखा दो कितनी बुरी हालत है जो लोग डेली ट्रैवल करते हैं। तो कैसे इनसे प्रश्न नहीं किए जाएंगे? मेरा देश है भाई, मेरी दिल्ली है, मेरा, मेरा गणतंत्र दिवस है, मेरा तिरंगा है। Rakesh tikait जी से मैं सवाल करूंगी, कौन इनसे घबराता है? बहुत हिम्मत थी उस लड़की में, वो चली गई। मैं तो कहती हूँ कि मुझसे, मुझसे आप आके डिबेट कर लो ना, आकर के डिबेट करो, वन टू वन करो, आप लोग क्या काला कानून, काला कानून एक नया शब्द हो गया जो आएगा जी कानून काला है, टेप इनकी अटक गई, कानून काला है। मैंने पूछा मैंने इनके नेताओं से अभी कुछ दिन पहले एक नेशनल चैनल पे कि बताओ तो सही कौन सा, कौन सा शब्द काला है, तीनों बिल के अंदर कौन से शब्द काले हैं ये बता दो, कौन सी लाइन काली है ये बता दो, कौन सा पैराग्राफ काला है ये बता दो ना। ये काला याद कर लिया, डपली बजाना चालू कर दिया, काला है काला है काला आप लोगों का मन है, काला इनकी भावनाएं हैं, काली इनकी, इनके दिल की इच्छाएं हैं, और वो इच्छाएं जिन काली इच्छाओं को लेकर के ये किसानों का दोहन कर रहे हैं, किसानों का बुरा कर रहे हैं और अपनी राजनीति चमकाने की बात कर रहे हैं। चेहरे पे एकदम सफेद बढ़िया वो लगा करके बैठ जाते हैं और बोलते हैं कि नहीं नहीं हम जो है किसानों का भला कर रहे हैं। ये किसानों का भला कर रहे हो तुम लोग, ये सच्चाई है तुम्हारी।
मैम, एक तरफ तो किसान आंदोलन में बैठकर इस तरीके की चीजें करते हुए ये संगठन और rakesh tikait करते हुए नजर आते हैं, और उसके बाद अगर केंद्र सरकार की तरफ से कुछ कानून वगैरह ला दिए गए हैं, कुछ चीजें कर दी जाती हैं, या फिर जो लोग देश में हिंसा फैलाना चाहते हैं उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो फिर इन्हीं की तरफ से ये कहा जाता है कि ये तो पक्ष में थे, ये तो किसानों का साथ दे रहे थे, इसीलिए गवर्नमेंट इन्हें फंसा रही है, गवर्नमेंट जानबूझ के अपनी गलतियों का, अपनी जो शक्तियां हैं उनका गलत इस्तेमाल कर रही है।
देखिए, जहां तक जो लोग पहली मैं दो, इसमें दो पहलू हैं। एक वो लोग पकड़े गए हैं जिन्होंने 26 जनवरी के दिन, गणतंत्र दिवस के दिन दिल्ली के अंदर दंगे कराए, अराजकता फैलाई, उन लोगों को पकड़ लिया। उनके लिए जो है कैप्टन साहब ने 70 से 72 पता नहीं कितने लोगों की वकीलों की फौज खड़ी कर दी है और बोल रहे हैं भाई इनको छोड़ो आप। rakesh tikait कहते हैं जी मैं, मैं चला जाऊंगा छोड़ के बॉर्डर, पहले आप उनको छोड़ दो। वो किसान है जो पकड़े गए, वो किसान हैं जिन्होंने यहां पर तलवारें निकाल करके पुलिस वालों को काटा, डंडे मारे, पुलिस वालों के पीछे बुलडोजर लेके ट्रैक्टर लेके भागे। वो किसान हैं। इस देश का किसान ऐसे करता है? हम सारे ग्रामीण अंचलों से आते हैं भाई, हम सब किसानी परिवार से। कौन सा किसान ऐसे करता है? आप कह रहे हैं उन किसानों को छुड़वा दो, वो किसान नहीं है, वो किसान नहीं है। पर इन लोगों को कौन समझाए? इनके हिसाब से तो रेहाना, वो पॉप सिंगर, वो विदेशी जिसको इन्होंने 18 करोड़ रुपए दिलवा दिए थे, वो भी किसान है। वो ऑर्गेनिक फार्मिंग करती है यूएस में। वो मिया खलीफा जो कह रही थी कि भाई इंटरनेट बंद हो गया, बड़ी हाई तौबा हो गई, क्योंकि उसकी किसानी इंटरनेट पे चलती है ना, वो इनके लिए किसान है। वो ग्रेटा थनबर्ग, वो 18 साल की पूरी पूरी तरीके से रेडिकलाइज्ड लड़की जो अपनी टूल किट बना रही थी, इनकी टूल किट को समझ करके अपनी टूल किट बना करके इस देश को बर्बाद करने की कोशिश कर रही थी, वो इनके लिए किसान है। ये सारे लोग किसान हैं। मो धालीवाल जो इनके लिए पैसे भिजवाता है वो किसान है। ये सारे लोग किसान हैं। तो ये किसान है, लेकिन जो असली किसान जो इनसे बोल रहा है कि भाई बंद करो ये तमाशा, जो 99% किसान इस देश का जो है वो कह रहा है कि हमारे लिए जो बिल, बिल है ये वरदान है, इन बिलों को रहने दो, हमें नहीं हटाने हैं ये बिल, तो वो उनकी बात नहीं सुनेंगे। वो किसान नहीं है क्योंकि वो सच बोल रहे हैं। और ये जो नकली देश विरोधी जो फौज है वो इनके लिए किसान है। एक इनकी फौज आती है भाई बॉलीवुड की तरफ से। बॉलीवुड में कुछ ऐसे लोग हैं जिनको मतलब किसानी से कोई लेना देना नहीं है, किसान का इनको पांच पैसे का अक्कल ठिकाना कुछ है नहीं, लेकिन जब मर्जी आती है छापा मार, गुरिल्ला मार जो लड़ाई होती है उसकी तरह आएंगे, एक आधी twitter में बातें लिख देंगे और उसके बाद निकल के चले जाते हैं। मुझे तो ये समझ में नहीं आता, ये twitter, twitter के जो योद्धा हैं, twitter, twitter के जो ये वीर जवान हैं, इनको क्या लगता है भाई ये देश क्या twitter के अंदर चलेगा? इस देश को क्या twitter चलाएगा? इस देश की दशा दिशा क्या twitter डिसाइड करेगा? जिसकी मर्जी आती है twitter में कुछ भी लिख देता है उसके बाद वो आरटी होता रहता है, ये होता रहता, वो रहता। ठीक है, हम भी हैं twitter पे, हम सारे हैं, लेकिन हम सड़कों पर भी हैं, हम मैदान पर भी हैं, हम जमीन पर भी हैं। बोलो ना इन सारे लोगों को कि जमीन पर आए। झूठे लोग एक दिन आज तक ये गए क्या? इन्होंने असली गांव में जा जाकर के घुस के जेवर के गांव में चले जाओ, टिकरी बॉर्डर के गांव में जाओ, गाजीपुर के गांव में जाकर के पूछो, पता करो ना किसानों को कितनी परेशानी है। बस निकले अपना सुबह सुबह उठे, twitter चेक किया, चार लाइनें लिखी, डाल दिया, बन गए नेता, बन गए क्रांतिकारी, बन गए किसानों के भला करने वाले। और फिर इन ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके घरों में पांच पांच करोड़ रुपए मिल रहे हैं, किसानों को एक पांच पैसा नहीं देते हैं। तो ये किसानों की बात करेंगे और सरकार की क्या बात करते हैं? ये सारा किस्सा कहानी एमएसपी पे शुरू हुआ। देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बोल दिया मैं एक फोन कॉल की दूरी पे हूं भाई, जब तुम्हारी बात करने की इच्छा हो आ जाओ। नंबर वन। नंबर टू, बोला है देश के प्रधानमंत्री ने, ये भी नहीं कि सिर्फ कृषि मंत्री जी ने बोला, प्रधानमंत्री जी ने बोला है कि एमएसपी कहीं नहीं जा रही है। तो क्या तमाशा है? ये तमाशा सिर्फ ये है, हमें राजनीति करनी है, जनता, देश, किसान भाड़ में जाए।
धन्यवाद मैम।